जानेंगे टेस्टिकल्स lump के बारे में। हमारे जो वर्सन या टेस्टिकल्स होते हैं उनके आसपास कई बार गांठनुमा स्ट्रक्चर या lump या Swelling जैसा महसूस होने लग जाता है। तो दोस्तों इस चीज़ का पता करना जरूरी होता है कि ये गांठ या lump क्या है और क्यों बन रहे हैं ये, और इसकी जांच कौन सी होनी चाहिए जिसके माध्यम से हमें पता चल सके। तो दोस्तों इन तमाम जानकारी को जानने के लिए वीडियो के साथ आप जरूर बने रहिएगा। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित हो सकता है। तो दोस्तों मैं हूं डॉक्टर Ramdeo Lamoria, Jodhpur Rajasthan India से एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमारे जो टेस्टिकल या वर्सन होते हैं बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव ऑर्गन होते हैं। इनका काम होता है मुख्य हार्मोन का प्रोडक्शन, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बनाना, और दूसरा काम है स्पर्म का प्रोडक्शन करना, जो हमारी फर्टिलिटी के लिए ज़रूरी होते हैं, यानी बच्चे पैदा करने की जो क्षमता होती है इन्हीं से डिसाइड होती है। लेकिन किन्हीं कारणवश अगर हमारे टेस्टिकल्स के आसपास कोई गांठ बनने लग जाती है, सूजन नजर आने लग जाती है, तो हमें बड़ी टेंशन होने लग जाती है कि ये क्या हो गया, कहीं कैंसर तो नहीं है। दोस्तों मैक्सिमम केसेज के अंदर कैंसर की संभावना बहुत कम होती है, लेकिन आज हम बात करेंगे कि ऐसी क्या-क्या संरचनाएं हो सकती है जो आपको सूजन का एहसास दिलाती है, गांठ जैसा लगता है। तो चलिए बात करते हैं उन चीज़ों के बारे में। तो सबसे खास बात है जो गांठ का एहसास दिलाती है, हमें Swelling जैसा नजर लगता है, वो है वेरिकोसील। वेरिकोसील के दोस्तों अलग अलग ग्रेड होती है, लेकिन इनिशियल स्टेज के अंदर इसको पकड़ना मुश्किल होता है, इसके लिए अल्ट्रासाउंड करवाई जाती है, या कई बार सेकंड ग्रेड या थर्ड ग्रेड में जाते जाते आपको पता चलने लग जाता है कि आपके वहाँ टेस्टिकल्स के आसपास गुच्छेनुमा स्ट्रक्चर, फूली हुई सी ऐसी स्ट्रक्चर नजर आने लग जाती है, जिसको बोलते हैं वेरिकोसील। दोस्तों वेरिकोसील का होम्योपैथिक मेडिसिन के माध्यम से आसानी से ट्रीटमेंट किया जा सकता है ग्रेड सेकंड तक। इससे रिलेटेड हमारा चैनल पे वीडियो आ चुका है जिसमें आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। आप दोस्तों बात करते हैं सेकंड चीज की, जिसकी वजह से आपके अंदर ये दिक्कत आपको एहसास देती है, वो है हाइड्रोसील। हाइड्रोसील का मतलब है आपके टेस्टिकल्स के साथ में जो अंडकोश होते हैं उनके अंदर पानी या फ्लूइड का कलेक्शन होने लग जाता है, या आपके टेस्टिकल्स की जो झिल्ली होती है उसमें पानी भरने लग जाता है, उसकी वजह से आपको हाइड्रोसील डेवलप होता है और उसकी वजह से आपकी साइज भी बढ़ने लग जाती है, वो आपको बड़ा बड़ा नजर आने लग जाता है, आपका पूरा स्क्रोटम होता है फूला हुआ सा महसूस होता है। तो ये कंडीशन होती है हाइड्रोसील के अंदर। थर्ड नंबर की कंडीशन होती है दोस्तों epididymitis. epididymitis का मतलब है आपके वृषण के पास में, टेस्टिकल्स के पास में कोइलनुमा जो स्ट्रक्चर होती है उसमें सूजन आने के कारण आपको पहले तो एहसास नहीं देती है, लेकिन जैसे जैसे उसकी साइज बढ़ती है उसके अंदर फुलाव लगता है, तो ऐसा लगता है कोई गांठ हो गई है, आपको टेंशन होने लग जाती है। तो ये किसी भी कारणवश, किसी इन्फेक्शन के कारण या किसी चोट लगने के कारण ये epididymitis की प्रॉब्लम आपको हो सकती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट कारण की, वो है दोस्तों epididymal cyst. Epididymal cyst या epididymitis, ऑर्काइटिस सभी से रिलेटेड हमारे चैनल पे वीडियो आ चुके हैं, आपको डिटेल में अगर देखना तो उन पे जाके देख सकते हैं, ट्रीटमेंट के बारे में जानकारी भी ले सकते हैं। तो epididymal cyst में क्या होता है दोस्तों, epididymal cyst के अंदर वहां पर बुलबुला नामक एक स्ट्रक्चर बन जाती है, एक सिस्ट बन जाती है, जिसमें पानी एक ऐसा लगता है हाथ ऊपर से लगाते हैं, आप टच करके भी महसूस कर सकते हैं, और उसके अंदर आपको गांठ सी नजर आने लग जाती है, तो आप डर जाते हैं कि कैंसर तो नहीं बन गया। तो ये epididymal cyst की वजह से है, या कुछ कंडीशन में स्पर्मेटोसील भी हो सकता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि इसके कारण की।
गांठ के कारण की, वो है दोस्तों ओर्काइटिस। अगर आपके ओर्काइटिस या टेस्टिकल्स में अगर सूजन आ जाने लग जाती है तो वो साइज बढ़ने लग जाती है। कई बार तो आपको तेज दर्द का एहसास होता है, लेकिन कुछ ऐसे इन्फेक्शन होते हैं जिनके अंदर आपको दर्द का एहसास नहीं होता, वो साइज बढ़ते हुए नजर आती है केवल। तो वो कंडीशन होती है दोस्तों ओर्काइटिस की। ओर्काइटिस के बाद कुछ ऐसी संरचनाएं होती हैं जैसे दोस्तों testicular torsion. Testicular torsion जो है एक इमरजेंसी कंडीशन है, लेकिन कुछ कंडीशन के अंदर आपको हल्का सा testicular torsion हुआ, कई दिनों तक आपको पता नहीं चलता, वहाँ पर सूजन आ जाती है, तेज सूजन आ जाती है, तो आपको लगने लग जाता है कि ये क्या हो गया। तो दोस्तों ये होता है testicular torsion की वजह से। नेक्स्ट कारण है दोस्तों हर्निया। जो हर्निया अपना इंग्वाइनल हर्निया होता है, जो एब्डोमिनल पार्ट होते हैं, इंग्वाइनल रीजन, यानी जो हमारी जो थाई होती है एब्डोमिनल जहाँ पे जुड़ाव लेती है, जो जांघों का बीच का हिस्सा होता है, उसके अंदर कई बार गांठनुमा स्ट्रक्चर नजर आने लग जाती है, जो नीचे तक जाके आपके टेस्टिकल्स के अंदर, स्क्रोटम के अंदर फुलाव सा महसूस दे सकती है। तो उसके अंदर भी आप डर जाते हैं कि ये गांठ कहाँ से आ गई। तो ये होती है इंग्वाइनल हर्निया की वजह से, वो हर्निएट होकर आपके स्क्रोटम तक चला जाता है, तो ये कंडीशन होती है। अब इसके बाद में कई बार बहुत ही रेयर कंडीशन के अंदर दोस्तों आपके टेस्टिकल्स के अंदर कोई ग्रोथ होने लग जाती है, कोई गांठ बनने लग जाती है, जिसको हम कैंसर भी बोलते हैं। तो ये बिनाइन ग्रोथ भी हो सकती है और कई बार मेलिग्नेंट ग्रोथ भी देखी जा सकती है। तो दोस्तों ये मुख्य कारण होते हैं आपके अंडकोशों के अंदर या आपके टेस्टिकल्स के आसपास गांठ या सूजन या lump का होना। अब दोस्तों अगर आपको ऐसी समस्या है किसी से भी तरीके की, आपको लग रहा है आप कंफ्यूज हैं, आप किसी तरीके का कोई डिसीजन नहीं ले, ले पा रहे, तो आपको ज़रूर अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श जरूर करना चाहिए। उससे आप जांचें करवा सकते हैं या वो डॉक्टर आपकी जांचें करेंगे, उससे आपका कंफर्म हो जाएगा कि आपको ये समस्या है। तो मुख्यतः जांचें क्या करवाई जाती है दोस्तों, पहले काम होता है अल्ट्रासाउंड करवाना, सोनोग्राफी करवाना। वहाँ से मोटी मोटी चीज़ें बाहर निकल के आ जाती है कि आपको ये दिक्कत है। कई बार आपको कोई इन्फेक्शन है उसके अंदर, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, तो उसके अंदर आपकी जांच करवा सकते हैं, आपकी सीमन की, आपकी ब्लड की जांच भी हो सकती है, या फिर कुछ कंडीशन में क्लियर नहीं हो पाता है तो आपकी बायोप्सी भी करवाई जा सकती है। तो दोस्तों इस तरीके से आपकी इन गांठ का पता किया जा सकता है कि आपको क्या समस्या है, क्योंकि बिना समस्या को जाने आपका सही तरीके से ट्रीटमेंट नहीं हो पाता है। तो मेरे पास भी काफ़ी तरीके के ऐसे कमेंट्स या मैसेज आते रहते हैं कि हमें कोई दवा बता दीजिए, हमें कोई ट्रीटमेंट बता दीजिए। दोस्तों सबसे पहले ज़रूरी है आपकी जो डिजीज़ है उसका डायग्नोसिस, यानी उसका पता करना कि आखिर बीमारी क्या है। अगर आपकी बीमारी पता चल जाती तभी आप अच्छे तरीके से ट्रीट हो पाते हैं, या हम भी आपको बता सकते हैं कि आप कितने समय में ट्रीट हो पाएंगे, ठीक हो पाएंगे, या आपका ट्रीटमेंट किस तरीके की पॉसिबिलिटीज़ है, कितना समय लग सकता है, या हमारे से ठीक होगा कि नहीं होगा, या यूरोलॉजिस्ट के पास आपको रेफर करते हैं, किसी सर्जन के पास आपको रेफर करते हैं। तो यानी कि आप एक सही तरीके से गाइड हो पाते हैं और आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। वरना अदरवाइज आप अलग अलग तरीके के ट्रीटमेंट करवा करवा के थक जाते हैं और आपका सही गाइडलाइन, सही दिशा में ट्रीटमेंट नहीं होता तो आप परेशान हो जाते हैं। आपके पैसे की बर्बादी भी होती है, आपके टाइम की और मानसिक यातना भी आपको झेलनी पड़ती है। तो, तो दोस्तों इससे संबंधित समस्या है तो अगर आप हमारे से परामर्श चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये testicular lump या गांठ के बारे में जानकारी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो दोस्तों को शेयर कीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं कर पाए तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। इसके बेल वाले बटन को जरूर दबाएं जिससे हमारे जो लेटेस्ट वीडियोज आते हैं उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नई जानकारी और नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।